मध्य प्रदेश की राजधानी भुपाल के 11 स्कूलों में इमेल के जर ये बम रखे होने की सूचना मिलने के बाद हड़ कम मच गया इस सूचना के बाद पैरेंट सकते में आगे वही पुलिस ने अपने बम निरोधत दस्ते के साथ मोचा समाला राहत की बाद ये रही कि ये सूच ना जूठी निकली इसके बाद शरारत करने वाले को ढूंडा जा रहा है उधर MP में होने वाले निकाय चुनाओ को लेकर जहां कॉंग्रेस 27 की सदी सीटों पर OBCU मिदवारों को उतारेगी तो दूसरी तरफ सरकार की रिवियू प्रिटीशन पर 17 मई को सुनवाई होगी इसको लेकर BJP ने कॉंग्रेस पर तंच कसा है उधर प्रदेश BJP अध्यक्ष वीडी शर्मा ने मदर्सों में रास्टगान का समर्थन किया है तो वहीं ब्रह्मा कुमारी अगले दो दिन में 10,000 के सानों तक पहुँच कर शांती और समर्थी का नुस्खा देंगी राजधानी बोपाल में शुक्रवार को CBSC के बारवी कक्षा का पेपर होना था लेकिन इसी बीच 11 स्कूल के पास इमेल के जरिये बम होने की सूचना भेजी गई जिसके बाद हड़कम मच गया स्कूल प्रबंधन ने इसकी सूचना पुलिस को दी तो आनन फानन में सारे स्कूल खाली करवा कर बम निरोधक दस्ते को एक्टिव किया गया रहत की बाद ये रही कि किसी भी स्कूल में बम नहीं पाया गया जिसके बाद पुलिस इन मेल की जाच कर रही है इनके सोर्स का पता किया जा रहा है पुलिस को उमीद है कि ये किसी की शरारत हो सकती है या फिर जाच में किसी आतंकी संगठन का हाथ हो सकता है इसी सच को जानने के लिए काम किया जा रहा है उधर सुप्रीम कोट के डिसीजन के बाद बहुत संभावना है कि निर्वाचन आयोग बगैर OBC आरक्षन के चुनाव कराए लेकिन कॉंग्रेस इस वर्ग के साथ अन्यायन नहीं करेगी इसके लिए पार्टी ने तै किया है कि आने वाले चुनाव में OBC वर्ग के कैंडिडेट को 27 फिस्दी सीटो पर मैदान में उतारा जाएगा ये फॉर्मूला पार्टी के प्रदेश अद्यक्ष कमलनाथ के हिसाब से तै किया गया है ऐसे में पंचायत और नगर निगम चुनाव में कॉंग्रेस 27 फिस्दी OBC कैंडिडेट को मैदान में उतारेगी उधर OBC आरक्षन को लेकर सरकार की रिवीव प्रिटीशन पर 17 मई को सुनवाई होगी इसको लेकर संसदी मंत्री नरूप्तम मिश्रा का बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि सरकार ने OBC को उसका हग देने के लिए कोड से थोड़ा समय और देनी की मांग की है इस बीच कॉंग्रेस पर कटाक्ष करते वे मिश्रा ने कहा है कि हमने तीन OBC मुख्यमंत्री दिये हैं जबकि कॉंग्रेस आज तक मुख्यमंत्री तो छोड़िये OBC का नेता प्रतिपक्ष तक नहीं बना पाई है यह रण छोड़ दास बनकर भगोड़े बनकर अदालत में मानि शिवरास सरकार जो थी बाजपा की सरकार जो थी वह आरक्षण के साथ चुराओं में दें लेकिन उन्होंने कोड में लगा दिया उसका परणाम कहें या दुस्क परणाम कहें या पाप कहें इंका यह आया कि जो था वो और चला गया नया तो यह कर नहीं पाए यह थे हरी वजन को मोटन लगे का पास कांग्रेस की इस्तिति यह इसी है कि हरे पीड़ पर अगर कांग्रेस लिखके आप टांग दोगे तो चार शे मुने बहरा फिर सूप जाएगा उधर यूपी के मदर्सों में रास्टगान की अनिवारिता किया जाने के बाद इसके समर्थन में प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष वीडी शर्मा भी आ गया है शर्मा ने मीडिया से चर्चा में कहा है कि यदि रास्टगान भारत के मदर्सों में गाने को कहा गया है तो उदर ब्रह्मा कुमारी ने एक दिनी मीडिया समेलन किया जिसके बाद अब दो दिनी किसान समेलन का आयोजन भुपाल के आसपास के छेत्रों में किया जाएगा इसके लिए ब्रह्मा कुमारी के टीम किसानों को ना केवल शान्ती का पाट पढ़ाएगी बलकि उनके साथ खेती किसानी कर समरिद्धी के तरीकों को भी बताएगी ब्रह्मा कुमारी ने दावा किया है कि वे दो दिन में 10,000 किसानों तक पहुचेंगी ब्रह्मा कुमारीज ने 13 मई और 14 मई को किसान महा समेलन करने का निर्णे लिया है और आपको जानकर खुशी होगी और हर्श होगा कि पूरे भोपाल के आसपास के छेतरों में हम 108 किसान समेलन करने जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इससे लगबग 10,000 किसान भाईयों को लाब पहुचेगा और इसका उद्देश है कि किसान आत्म निर्भर बने, किसान शशक्त बने और हमारा गाउं गोकुल गाउं बने और किसान के मन में शांती आए, उनका मनोबल बड़े, आत्म बड़े और वो मांसिक रूप से और आर्थिक रूप से शशक्त बने इनी उद्देशों को लेकर यह आयोजन होने जा रहा है